नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? Affirmations एंड Visualization की success story लेकर के आई हूँ। अम, इन्होंने अपना नाम शेयर करने के लिए तो मना किया है, लेकिन इन्होंने ये लिखा है कि आप मेरा नाम मन शेयर कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो। ओके, हाय मन, thank you so much, बहुत प्यारा नाम दिया वैसे तो आपने शेयर करने के लिए। अ, चाहे तो मेरे हस्बैंड का वीज़ा मैंने मैनिफेस्ट किया था और उनका वीज़ा लग भी गया, वो चले भी गए। उसके बाद दिक्कत आई मेरे खुद के वीज़ा के लिए। बहुत ट्राई किया, बहुत कोशिशें की, लेकिन हर बार मैं फेल हो गई। मुझे समझ में आया कि मैं कहाँ रेजिस्ट कर रही हूँ। मैं Affirmation देने के बाद में सिर्फ रिजल्ट देखने लगी थी और इस बार मैंने ये सोचा कि नहीं, अब जब भी सारी चीज़ें होनी हो, सक्सेसफुली मेरे पास में उस चीज़ के रिजल्ट आने हों, मुझे उस पर ध्यान ही नहीं देना है। और ये सोच करके अब मैंने Affirmations देने शुरू किए। मुझे पता ही नहीं चला कि जब मैं रिजल्ट्स नहीं देखने की वजह से Affirmations दे रही थी, कब मेरा मन कर गया कि मुझे Visualization करना है। जबकि मैं Visualization में बिल्कुल भी अच्छी नहीं हूँ, पर अपने आप रात को सोने के पहले मेरा दिल करता और मैं विजुअलाइज करती। मैंने उसके लिए अपने हस्बैंड के वीज़ा की एक फ़ोटो की भी, अ, हेल्प ली और मैंने वो हेल्प पूरी तरीके से ऐसे ली जहाँ पर मेरे हस्बैंड का नाम लिखा हुआ आ रहा था, वहाँ पर मैंने उसको इरेज करके अपना नाम डाल दिया और ये सोचा कि मेरा वीज़ा आ गया है। इस चीज़ ने मुझे बहुत हेल्प की। मैं रोज़ रात को सोने के पहले उसे देखती और अपने तकिए के नीचे उसको रख करके मैं सो जाती और मैंने उसको छोटा सा बनवा के लैमिनेट करवा लिया था और बस उसको ही मैं देखती और पूरे दिन मैं अपने साथ उसको रखती, जैसे कि वो हो गया है और कभी भी मुझे जाना होगा। एक्चुअली वो हमें पीडीएफ फॉर्म में आया था, तो मैंने उसका बिल्कुल छोटा सा, जहाँ पे मेरे हस्बैंड का नाम लिखा हुआ था, उतना ही कटिंग रखा था, जहाँ पर ये क्लियर हो रहा था कि आपका जो वीज़ा है वो लग गया है। बस उतने की ही मुझे ज़रूरत थी और उतने ही Visualization से मैंने अपने आप को सफल होते हुए देखा है। मैं जब ये सोच नहीं रही थी, बल्कि जब भी मेरे हस्बैंड मुझसे पूछते तो मैं उन्हें यही बोलती कि होगा तो आपको पता लगेगा, तब तक प्लीज़ ये बार-बार सवाल करना बंद करो, आप टेंशन मत लो। ऐसा थोड़े ना होगा कि अगर मेरा वीज़ा लगा और मैं आपको नहीं बताऊं, आना तो आपके पास ही है ना, तो आप बिल्कुल टेंशन मत लो, क्योंकि जब भी आप पूछते हो मैं बहुत ज़्यादा पैनिक हो जाती हूँ। ऐसे करके मैंने अपने हस्बैंड को भी चुप करा दिया और उसके बाद मैं जस्ट Affirmation देती और विजुअलाइज करती। मुझे ये करते करते जहाँ पर इतना टाइम पहले निकल गया था और मुझे कोई रिजल्ट नहीं आ रहा था, क्योंकि मैं हर दूसरे दिन उठ करके रिजल्ट देखती थी। पर अब मैंने जब देखना पूरी तरह से बंद कर दिया, दो महीने के अंदर ही अंदर मुझे इतने अच्छे रिजल्ट आए कि कब हुआ, कैसे हुआ, उसको भी मैंने एक दिन के बाद ही देखा। मेरे नींद में ही मेरा मैनिफेस्टेशन कंप्लीट हो गया, मैं सोई हुई थी और तभी मुझे उसका रिजल्ट भी आ गया। I am really very happy कि मैंने इस मेथड को इस तरह से फॉलो किया। आप जो डिटैचमेंट के बारे में बताते हो, उसे मैंने अपने हस्बैंड के वीज़ा के टाइम पर भी करके देखा था, लेकिन मेरे टाइम पर रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा था। उनके जाने के बाद मैं एकदम से अकेली पड़ गई थी और मैं डर भी गई थी। लेकिन जब मेरा समझ का लेवल आपके लेवल पर खुला, तब ये हुआ कि वो मैनिफेस्ट ही हो गया। Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. I love you, I am really very happy for you. जाइए, आपने वैसे लिखा नहीं है कि आप कहाँ जा रहे हैं, लेकिन ठीक है, हमें ये पता चल ही गया है कि आप बाहर जा रहे हैं। ठीक है, जाइए, एंजॉय कीजिए, अपने देश का नाम रोशन कीजिए। I am really very happy for you, congratulation. तो ये है जो सक्सेस स्टोरी है, है Affirmation की एंड Visualization की। एंड दूसरी चीज़, आप रिजल्ट ना देखा करें। जितने भी लोग रिजल्ट देखने की वजह से फेलियर पाते हैं, उन लोगों के लिए ये सक्सेस स्टोरी एक सीख है। और मेरी खुद की भी सक्सेस स्टोरी आपके लिए एक सीख है कि आप रिजल्ट ना देखें, उससे पूरी तरीके से डिटैच हो जाएं एंड अपनी लाइफ में आगे बढ़ने के लिए देखें कि क्या करें। तो इस तरह से आपको यूनिवर्स की गाइडेंस भी मिल जाती है। Affirmation के बाद कब इनका Visualization शुरू हो गया इनको पता ही नहीं चला। तो इस तरीके से अगर आप मैनिफेस्ट करते हैं तो डेफिनेटली आपको बहुत अच्छी वाली सफलता मिलती है। ठीक है, तो डिटैच होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इससे आपका उसके ऊपर चिपकना, अपने माइंड को परेशान करना, अपने दिल को परेशान करना, अपने आप को परेशान करना बंद हो जाता है और आप आसानी से इजी वे में मैनिफेस्ट कर पाते हैं। ठीक है, अब आप कर लेंगे ना, कर लेंगे, मुझे पता है। अपना अपना रखिए ख्याल, अपने उसकी जो ढेर सारा प्यार अट्रैक्ट करें, ढेर सारा प्यार। Love you all. Tata.